Hello everyone, welcome again in learn with dritiman. बच्चों आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं चैप्टर नंबर 15 का पार्ट नंबर थर्ड। पार्ट टू तक हम कंप्लीट कर चुके हैं, जिसमें 73 क्वेश्चंस हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 74 है आपके सामने। भारत में सर्वप्रथम कौन सी वन नीति कब अपनाई गई? जो भारत में सर्वप्रथम जो वन नीति आई थी वो कब अपनाई गई थी? तो वो आई थी आपकी 1894 में, अठारह सौ चौरानवे में पहली वन नीति आई थी हमारे देश में, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्वतंत्रता के बाद किस वर्ष नई वन नीति घोषित की गई? जो स्वतंत्र हो गया हमारे देश, उसके बाद जो पहली जो आपकी वन नीति थी वो कब घोषित हुई? तो वो घोषित हुई थी उन्नीस सौ बावन में, और जिसमें आपने पढ़ा भी है, जिसके तहत तैंतीस प्रतिशत जो भूमि है उसका वन होना अनिवार्य है, है ना। उन्नीस सौ बावन की जो वन नीति है उसके तहत तैंतीस प्रतिशत भूमि वन होना अनिवार्य है, जो कि बहुत कम हिस्सा अभी इस वक्त भारत में वन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उन्नीस सौ अट्ठासी में घोषित नवीन वन नीति के प्रमुख तीन लक्ष्य क्या हैं? जो उन्नीस सौ अट्ठासी में घोषित हुई थी नई वन नीति, उसके प्रमुख जो तीन उद्देश्य रखे गए थे उन वो क्या हैं, क्या लक्ष्य रखे गए थे? तो पहला था पर्यावरण स्थिरता, दूसरा था वनस्पति और प्राणियों जैसे प्राकृतिक जो धरोहर हैं उनको सुरक्षित रखना, संरक्षित रखना, है ना, और जन सामान्य की बुनियादी आवश्यकताओं की पूर्ति, ये तीसरा लक्ष्य था। ठीक है, इस तरीके से तीन लक्ष्य रखे गए थे। पर्यावरण स्थिरता पहला लक्ष्य था, दूसरा स्थिरता प्राकृतिक धरोहर जैसे वनस्पति हो गए, प्राणी हो गए, यानी जीव जंतु हो गए, उनको संरक्षित और सुरक्षित रखना, और तीसरा जन सामान्य की बुनियादी आवश्यकताएं जो इन सब चीजों से संबंधित है वो पूर्ति की जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वन अनुसंधान केंद्र देहरादून में केंद्रीय मरु वन क्षेत्र अनुसंधान जोधपुर का उद्देश्य क्या है? वन अनुसंधान केंद्र जो देहरादून में है और केंद्रीय मरु वन क्षेत्र जो अनुसंधान जो जोधपुर के अंदर है, उसका उद्देश्य क्या है मुख्य? तो उनका उद्देश्य है वन क्षेत्रों का विस्तार और मरुस्थल प्रसार पर नियंत्रण। वन क्षेत्रों का विस्तार और रेगिस्तान ज्यादा ना फैले, इसके ऊपर उनका नियंत्रण करना, यही इन अनुसंधान केंद्रों का मुख्य उद्देश्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वानिकी पंडित पुरस्कार व वृक्ष मित्र पुरस्कार आदि किस क्षेत्र में दिए जाते हैं? वानिकी पंडित पुरस्कार व वृक्ष मित्र पुरस्कार आदि किस क्षेत्र में दिए जाते हैं? तो देखिए इनके नाम से ही समझ में आ रहा है कि ये किस क्षेत्र में दिए जाते हैं। ये वृक्षारोपण और वन संरक्षण के क्षेत्र में दिए जाते हैं। ये किसमें दिए जाते हैं? वृक्षारोपण और वन संरक्षण के क्षेत्र में दिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, वन्य जीवों के शिकार पर अंकुश व संरक्षण के बारे में भारत के किस महान शासक के शिलालेखों में विवरण मिलता है? वन्य जीवों के शिकार पर अंकुश यानी उनके ऊपर रोक और संरक्षण करना इन वन्य जीवों को भारत के किस महान शासक के शिलालेखों में इसका विवरण मिलता है? तो हम जानते हैं वो है अशोक, जिसको अशोक महान भी कहते हैं। तो उसकी जो शिलालेख है उसमें वन्य जीवों के शिकार पर अंकुश और संरक्षण के बारे में लेख मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में वन्य जीवों के संरक्षण हेतु कितने जीव मंडलों को आरक्षित या स्थापित किया गया है? भारत में वन्य जीवों के संरक्षण हेतु कितने जीव मंडलों को आरक्षित किया गया है? तो देखिए ये पंद्रह जीव मंडल हैं, जिसमें से नंदा देवी, सुंदरवन, मानस, नौकरेक, मन्नार की खाड़ी, नीलगिरी, सिमलीपाल, नामदफा, थार का रेगिस्तान, उत्तराखंड, कच्छ का छोटा रण, कान्हा, उत्तरी अंडमान, बृहद निकोबार व काजीरंगा, ये पंद्रह जीव मंडल हैं जिनको वन्य जीवों के लिए संरक्षित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में वन्य जीवों को संरक्षण प्रदान करने के लिए कितने वन्य जीव अभ्यारण्यों व राष्ट्रीय उद्यानों की स्थापना की गई है? भारत में वन्य जीवों को संरक्षण प्रदान करने के लिए कितने वन्य जीव अभ्यारण्यों व राष्ट्रीय उद्यानों की स्थापना की गई है? देखिए इससे बहुत सारे क्वेश्चंस आपके क्वेश्चन में आते हैं, तो इसकी एक एक लाइन, लाइन काफी इंपॉर्टेंट होगी। देखिए आंसर क्या है इसका? टोटल आपके पाँच सौ पैंसठ जीव अभ्यारण्य हमारे देश में स्थापित किए गए हैं, है ना, और नवासी राष्ट्रीय उद्यान यानी 89 राष्ट्रीय उद्यान स्थापित किए गए हैं। ठीक है, तो 565 वन्य जीव अभ्यारण्य और 89 राष्ट्रीय उद्यान स्थापित किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के किन, भारत के किन दो राष्ट्रीय उद्यानों को विश्व विरासत में शामिल किया गया है? ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हो चुका है, तो ये याद रखिएगा आप। भारत के किन दो राष्ट्रीय उद्यानों को विश्व विरासत में शामिल किया गया है? तो ये है काजीरंगा जो असम में है, और दूसरा है केवलादेव जो आपके राजस्थान भरतपुर के अंदर है, है ना। काजीरंगा असम और केवलादेव राजस्थान, ये दो जो राष्ट्रीय उद्यान है उनको विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान जो है वो किस राज्य में है? तो हम जानते हैं वो उत्तराखंड के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो कान्हा राष्ट्रीय उद्यान आपका मध्य प्रदेश में है। नेक्स्ट, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो ये आपके कर्नाटक के अंदर है, है ना। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पलामू राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? पलामू जो है राष्ट्रीय उद्यान वो किस राज्य में है? तो वो आपका बिहार के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो दाचीगाम आपका जम्मू कश्मीर के अंदर है है ना? नेक्स्ट क्वेश्चन, सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? सुंदरवन से ही आप समझ गए होंगे, तो ये कहाँ पे होगा? ये पश्चिम बंगाल में होगा। सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? पश्चिम बंगाल में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शांत घाटी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? शांत घाटी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो आप जानते हैं ये केरल में है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, नंदनकानन राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? नंदनकानन काफी इंपॉर्टेंट राष्ट्रीय उद्यान है क्वेश्चंस के हिसाब से। तो देखिए नंदनकानन राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? ओडिशा के अंदर स्थित है। इसी तरीके से काइबुल लमजाओ राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? काइबुल लमजाओ राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य से संबंधित है? तो ये आपका मणिपुर में है। कहाँ पे है ये? मणिपुर के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अन्नामलाई राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? अन्नामलाई राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? ये क्वेश्चन भी कई बार आया है तो इसको भी याद रखिएगा। ये अन्नामलाई जो है आपका तमिलनाडु में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो ये तो आप सभी निश्चित रूप से जानते हैं, राजस्थान के वासी होंगे तो राजस्थान सवाई माधोपुर के अंदर ये स्थित है। राजस्थान में सवाई माधोपुर के अंदर रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में मुख्यतः पाई जाने वाली संकटापन्न जंतु प्रजातियां कौन सी हैं? संकटापन्न मतलब जिनके ऊपर संकट है, जो खत्म होने की कगार की स्थिति में आ खड़ी हुई हैं, ऐसी कौन सी प्रजातियां हैं? तो ये प्रजातियां आपके बाघ, चीता, हाथी, गिरसिंह, घड़ियाल, गैंडा, कस्तूरी मृग आदि जो हैं, ये सब क्या हैं? ये आपकी संकटापन्न जंतु प्रजातियां हैं। बाघ, चीता, हाथी, गिरसिंह, घड़ियाल, गैंडा और कस्तूरी मृग, ये सभी कैसी हैं? ये संकटापन्न जंतु प्रजातियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का राज्यीय पशु कौन सा है? राजस्थान का राज्यीय पशु निश्चित रूप से हम जानते हैं चिंकारा, इसका राज्यीय पशु है राजस्थान का चिंकारा, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान राज्य में कितने वन्यजीव अभ्यारण्य हैं? राजस्थान राज्य में कितने वन्य जीव अभ्यारण्य हैं? तो कितने हैं? 22 वन्य जीव अभ्यारण्य है राजस्थान में। 22 वन्य जीव अभ्यारण्य राजस्थान के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के किस जिले में राष्ट्रीय मरुद्यान स्थित है? राजस्थान के किस जिले में राष्ट्रीय मरुद्यान स्थित है? तो हम जानते हैं ये जैसलमेर के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सरिस्का बाघ अभ्यारण्य राजस्थान के किस जिले में स्थित है? सरिस्का बाघ अभ्यारण्य राजस्थान के किस जिले में है? तो ये आपके अलवर जिले के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुकंदरा हिल्स अभ्यारण्य राजस्थान के किस ज़िले में स्थित है? मुकंदरा हिल्स अभ्यारण्य राजस्थान के किस ज़िले में है? तो मुकंदरा हिल्स को आपके कोटा में स्थित है। मुकंदरा हिल्स अभ्यारण्य कहाँ पे है? कोटा के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के कौन से दो अभ्यारण्य बाघ संरक्षण के लिए हैं? राजस्थान के कौन से दो अभ्यारण्य बाघ संरक्षण के लिए हैं? तो देखिए, एक तो आपका रणथंभौर हो गया और दूसरा आपका सरिस्का। रणथंभौर जो राष्ट्रीय उद्यान और सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान, ये दोनों ही बाघ संरक्षण के लिए आरक्षित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान किस पक्षी के लिए प्रसिद्ध है? केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान किस पक्षी के लिए प्रसिद्ध है? तो ये कौन सा है? साइबेरियन जो सारस है, ये यहाँ पे आया करते हैं, ये प्रवासी पक्षी हैं यहाँ के, तो इनकी वजह से केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान काफी फेमस है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीवाश्म फॉसिल्स, जीवाश्म या फॉसिल्स के संरक्षण के लिए राजस्थान का कौन सा राष्ट्रीय उद्यान प्रसिद्ध है? जीवाश्म के संरक्षण के लिए राजस्थान का कौन सा राष्ट्रीय उद्यान प्रसिद्ध है? तो कौन सा है ये? राष्ट्रीय मरु उद्यान जो है वो जीवाश्म संरक्षण के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुरंजा राज्य के लोक साहित्य का चर्चित प्रवासी पक्षी है। कुरंजा जो है राज्य के लोक साहित्य का चर्चित प्रवासी पक्षी है। इसका महत्वपूर्ण केंद्रीय स्थान कौन सा है, मतलब ये कहाँ देखने को मिलते हैं? तो ये आपके खींचन जो जोधपुर में स्थित है वहां पर देखने को मिलते हैं। तो इसका केंद्रीय स्थान क्या है? खींचन, जोधपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में आखेट आखेट निषिद्ध क्षेत्र कितने हैं? आखेट का मतलब शिकार है ना, तो शिकार जहां शिकार नहीं किया जा सके ऐसे क्षेत्र कितने हैं राजस्थान में? तो राजस्थान के द्वारा निर्धारित तैंतीस क्षेत्र ऐसे हैं जो आखे आखेट निषिद्ध हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान राज्य का जैविक उद्यान कहाँ स्थित है? राजस्थान राज्य का जैविक उद्यान जो है वो कहाँ स्थित है? तो राजस्थान राज्य का जो जैविक उद्यान नाहरगढ़ में जयपुर के अंदर स्थित है, नाहरगढ़ में जयपुर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान राज्य का राज्यीय पक्षी कौन सा है? राजस्थान राज्य का राज्यीय पक्षी कौन सा है? तो राज्यीय पक्षी कौन सा है? गोडावन है इसका। और गोडावन का प्राकृतिक वास, ये भी काफी इंपॉर्टेंट बात है कि प्राकृतिक वास अगर गोडावन का पूछा जाए तो वो पश्चिमी राजस्थान है। और गोडावन अपने प्राकृतिक जो वास है पश्चिमी राजस्थान है उसमें भी अब ये बहुत कम देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में घड़ियालों के संरक्षण हेतु कौन सा राष्ट्रीय जीव अभ्यारण्य स्थापित किया गया है? राजस्थान में घड़ियालों के संरक्षण हेतु कौन सा राष्ट्रीय जीव अभ्यारण्य स्थापित किया गया है? देखिए, आपको विश्व में जो घड़ियाल होते हैं वो केवल भारत में ही देखने को मिलते हैं और उसमें भी अभी संकटापन्न स्थिति है, तो मतलब ये जीव खत्म होने की कगार की स्थिति में आ गए हैं। तो राजस्थान में घड़ियालों को जो संरक्षण हेतु कौन सा राष्ट्रीय जीव अभ्यारण्य स्थापित किया गया है? तो ये आपका राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य स्थापित किया गया है। राष्ट्रीय चंबल जो नदी है तो वहां पर चंबल नदी के ऊपर राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान राज्य का प्रमुख अभ्यारण्य ताल छापर किस ज़िले में स्थित है? राजस्थान राज्य का प्रमुख जो अभ्यारण्य है ताल छापर, वो किस ज़िले में है? तो वो आपके चूरू के अंदर है। चूरू के अंदर आपका ताल छापर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान राज्य का प्रमुख अभ्यारण्य रामगढ़ विषधारी किस ज़िले में स्थित है? राजस्थान राज्य का प्रमुख जो अभ्यारण्य है रामगढ़ विषधारी, वो किस ज़िले में है? तो वो आपके बूंदी ज़िले के अंदर है। वो कहाँ पे है? बूंदी के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान राज्य का प्रमुख अभ्यारण्य कुंभलगढ़ व सज्जनगढ़ किस ज़िले में स्थित है? राजस्थान राज्य का जो प्रमुख अभ्यारण्य है कुंभलगढ़ और सज्जनगढ़, वो किस ज़िले में है? तो इसके नाम से ही आप समझ रहे हैं, ये उदयपुर के अंदर है। ये कहाँ पर है? ये उदयपुर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान राज्य का प्रमुख अभ्यारण्य माउंट आबू किस ज़िले में स्थित है? राजस्थान राज्य का प्रमुख अभ्यारण्य जो माउंट आबू है वो किस ज़िले में है? तो इसके नाम से पता है माउंट आबू कहाँ पर है, सिरोही के अंदर है, तो ये भी सिरोही के अंदर ही स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान राज्य का प्रमुख अभ्यारण्य कैला देवी किस ज़िले में स्थित है? कैला देवी से आप जानते हैं कैला देवी किस ज़िले में है? तो ये आपका करौली के अंदर है। तो कैला देवी अभ्यारण्य भी कहाँ है? करौली के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान राज्य का प्रमुख अभ्यारण्य सीता माता और भैंसरोड़गढ़ किस ज़िले में स्थित है? राजस्थान राज्य का जो प्रमुख अभ्यारण्य है सीता माता और भैंसरोड़गढ़, ये किस ज़िले में है? तो ये चित्तौड़ ज़िले के अंदर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान राज्य का प्रमुख अभ्यारण्य बंद बारेठा किस ज़िले में स्थित है? राजस्थान राज्य का जो प्रमुख अभ्यारण्य है बंद बारेठा, वो किस ज़िले में है? तो वो आपके भरतपुर के अंदर है। कहाँ पे है? भरतपुर के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान राज्य का प्रमुख अभ्यारण्य टाडगढ़ रावली किस ज़िले में स्थित है? राजस्थान राज्य का जो प्रमुख अभ्यारण्य टाडगढ़ रावली है वो किस ज़िले में है? तो वो आपके अजमेर ज़िले के अंदर स्थित है। वो कहाँ पे है? वो आपके अजमेर ज़िले में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान राज्य का प्रमुख अभ्यारण्य जमवा रामगढ़ किस ज़िले में स्थित है? राजस्थान राज्य का जो प्रमुख अभ्यारण्य है जमवा रामगढ़, वो किस ज़िले में है? तो वो आपके जयपुर के अंदर स्थित है। कहाँ पे है? वो जयपुर के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान राज्य का प्रमुख अभ्यारण्य रामसागर किस ज़िले में स्थित है? राजस्थान राज्य का प्रमुख अभ्यारण्य जो है रामसागर, वो किस ज़िले में स्थित है? तो रामसागर आपका धौलपुर के अंदर स्थित है। ठीक है, तो राजस्थान राज्य का प्रमुख अभ्यारण्य कहाँ है? रामसागर जो है वो धौलपुर में स्थित है। इसी तरीके से राजस्थान के हमने काफी अभ्यारण्य देखे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। खेजड़ली बलिदान, खेजड़ली बलिदान जो है वो किसके प्रति जागरूकता पैदा करता है? किसके जागरूकता का प्रतीक है? तो हम जानते हैं खेजड़ली पर्यावरण से संबंधित जागरूकता का प्रतीक माना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, खेजड़ली बलिदान जो है उसकी घटना किस घटना का प्रति उत्तर था, मतलब क्यों हुई थी ये घटना? खेजड़ली बलिदान की जो घटना हुई थी क्यों करनी, क्यों ऐसी घटना घटी? उसका कारण था कि 28 अगस्त 1730 में जोधपुर के जो महाराज थे उन्होंने ग्राम खेजड़ली में खेजड़ी वृक्ष को काटने का आदेश दे दिया था और उसकी सुरक्षा करने के लिए खेजड़ी बलिदान का घटनाक्रम हो गया। तो ये क्या है, ये किस घटनाक्रम का प्रत्युत्तर था? 28 अगस्त 1730 में जोधपुर महाराज ने ग्राम खेजड़ली में खेजड़ी वृक्षों को काटने का आदेश दिया था। और आपको पता है राजस्थान में खेजड़ी का कितना इंपॉर्टेंस है, क्योंकि खेजड़ी जो है वो राजस्थान का कल्प वृक्ष भी कहा जाता है। तो इससे आप इसकी इंपॉर्टेंस समझ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, खेजड़ली बलिदान का नेतृत्व किसने किया था? खेजड़ली बलिदान का नेतृत्व किसने किया था? तो हम जानते हैं अमृता देवी थी जिन्होंने खेजड़ली बलिदान का नेतृत्व किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, खेजड़ली बलिदान की नेतृत्वकारी अमृता देवी ने पेड़ काटने वालों को किन शब्दों से ललकारा था? ये काफी इंपॉर्टेंट है। खेजड़ली बलिदान की नेतृत्वकारी अमृता देवी ने पेड़ काटने वालों को किन शब्दों से ललकारा था? ये क्वेश्चन आपके आ भी चुका है तो इसको याद रखिएगा। जो सिर साटे रूख रहे तो भी सस्तो जान, मतलब सिर कट जाए और अगर रूख भी बच जाए यानी जड़ भी बच जाए तो भी हमें सस्ता जानना चाहिए, तो भी सस्ता सौदा हमें जानना चाहिए, ऐसा इसका अर्थ था। जो सिर साटे रूख रहे तो भी सस्तो जान, इन शब्दों से अमृता देवी ने पेड़ काटने वालों को ललकारा था खेजड़ी बलिदान में और उन्होंने अपना बलिदान दे दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, खेजड़ली बलिदान के तहत कितने लोगों ने अपने प्राण न्यौछावर कर दिए? खेजड़ली बलिदान के तहत कितने लोगों ने अपने प्राण न्यौछावर कर दिए थे? तो कौन कितने थे ये? दो सौ चौरानवे पुरुष व उनहत्तर स्त्रियां थी। 294 पुरुष और 69 स्त्रियां इसमें बलिदान हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस घटना विशेष के कारण भारत में 21 सितंबर को पर्यावरण दिवस मनाया जाता है? किस घटना विशेष के कारण भारत में 21 सितंबर को पर्यावरण दिवस मनाया जाता है? तो हम जानते हैं कि खेजड़ली जो बलिदान है उसी के कारण इकतीस ओ सॉरी इक्कीस सितंबर को पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। खेजड़ी बलिदान में खेजड़ी के वृक्ष को बचाने के लिए लोगों ने उसकी लिपट कर अपने आप जीवन की आहुति दे दी, इस वजह से ये खेजड़ली बलिदान हुआ और इसी की स्मृति में 21 सितंबर को पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, 21 सितंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन, वृक्ष शहीद मेला किस स्थान पर प्रतिवर्ष लगाया जाता है? वृक्ष शहीद मेला जो है वो किस स्थान पर प्रतिवर्ष लगाया जाता है? तो देखिए खेजड़ली बलिदान में खेजड़ी खेजड़ली जो गांव है वहां पर जो लोगों ने बलिदान दिया वहां पर इनके स्मारक बने हुए हैं, है ना। तो उन्हीं स्मारक के स्थान पर खेजड़ली गांव में वृक्ष शहीद मेला लगाया जाता है। कहाँ लगाया जाता है? खेजड़ली गांव के अंदर ही वृक्ष शहीद मेला लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, खेजड़ली बलिदान की नेतृत्वकारी अमृता देवी की स्मृति में जोधपुर में उनके नाम से किस अभ्यारण्य को विकसित किया गया है? जो अमृता देवी थी, नेतृत्वकारी जो खेजड़ली बलिदान में जिन्होंने नेतृत्व किया था अमृता देवी ने, उनकी स्मृति में जोधपुर में उनके नाम से किस अभ्यारण्य को विकसित किया गया है? तो वो है अमृता देवी कृष्ण मृग अभ्यारण्य, जो कि जोधपुर में स्थित है। अमृता देवी कृष्ण मृग अभ्यारण्य ये कहाँ है? जोधपुर के अंदर स्थित है। ये अमृता देवी के नाम पे इसको स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान राज्य द्वारा अमृता देवी स्मृति पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? राजस्थान राज्य द्वारा अमृता देवी स्मृति पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो देखिए, अमृता देवी किसकी नेतृत्व थी? उन्होंने खिचड़ी के लिए अपने जीवन की आहुति दे दी, उन्होंने एक बहुत बड़ा बलिदान का प्रारूप रच दिया। तो उनकी स्मृति में अगर कोई पुरस्कार दिया जाएगा तो उसी क्षेत्र में दिया जाएगा, तो वो पर्यावरण संरक्षण और चेतना के क्षेत्र में इसको दिया जाता है। अमृता देवी स्मृति पुरस्कार पर्यावरण संरक्षण और चेतना के क्षेत्र में दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व की कुल 15 लाख जैव विविधताओं में भारत में कितने प्रतिशत जैव विविधता पाई जाती है? भारत एक जैव समृद्ध देश है, बायोडाइवर्सिटी है ना, जैव विविधता इसमें बहुत पाई जाती है, बहुत प्रकार के जीव पाए जाते हैं, इस वजह से इसकी जैव विविधता बहुत ज़्यादा है। तो इसी वजह से भारत में जो कुल पंद्रह लाख जैव विविधताएं हैं उनमें से भारत में 40 प्रतिशत जैव विविधता अकेले भारत में देखने को मिलती है। भारत में 40 प्रतिशत जैव विविधता देखने को मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में अभी तक कितने जीव जंतु व वनस्पति की प्रजातियों की पहचान हो पाई है? भारत में अभी तक कितने जीव जंतु व वनस्पति की प्रजातियों की पहचान हो पाई है? तो देखिए, इक्यासी हजार जीव जंतु और पैंतालीस हजार लगभग वनस्पतियां हैं। देखिए, इसी चैप्टर में इससे पहले जब हमने देखा था तो पिचहत्तर हजार जीव जंतु के बारे में बात की गई थी, लेकिन यहाँ पर इक्यासी हजार है, तो बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे। लेकिन आप बिल्कुल परेशान मत होइएगा, जहाँ एक क्वेश्चन आएगा पहली बात तो वहाँ पर दोनों ऑप्शन नहीं आएंगे। अगर आते हैं तो इन दोनों में से जो बड़ी संख्या है उस पर आपको क्लिक करना है, तो निश्चित रूप से आपका आंसर सही होगा। ये क्वेश्चन हमारा इसी टाइप के एक क्वेश्चन में प्रॉब्लम हमें कब हुई थी, जब हमने लक्षद्वीप और जो आपका अंडमान निकोबार है उसके द्वीप समूह में स्थित द्वीपों की संख्या के ऊपर बात की गई थी। तो इसमें भी इसी प्रकार से आपको रखना है। जब दो ऑप्शन आए और दोनों ही सही दिखाई देते हैं तो हमें जिसकी संख्या ज़्यादा दिखाई देती है, जहाँ संख्यात्मक कोई आंसर है और आपकी बुक के अंदर दोनों ही आंसर दे रखे हों, तो जो ज़्यादा संख्या वाला आंसर है उस पर हमें टिक करना होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पर्यावरण संसाधनों के संरक्षण व समस्या निवारण हेतु कौन सी संस्था है? अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पर्यावरण संसाधनों के संरक्षण व समस्या निवारण हेतु कौन सी संस्थाएँ स्थापित की गई हैं? तो ये है अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति एवं प्राकृतिक संसाधन संरक्षण संगठन, जिसको हम शॉर्ट में आईयूसीएन बोलते हैं। अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति एवं प्राकृतिक संसाधन संरक्षण संगठन आईयूसीएन और डब्ल्यूडब्ल्यूएफ, है ना। तो ये सभी, ये दोनों संस्थाएँ कैसी हैं? ये अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पर्यावरण संसाधनों के संरक्षण और समस्या निवारण हेतु कार्य करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति एवं प्राकृतिक संसाधन संरक्षण संगठन यानी आईयूसीएन जो है उसका मुख्यालय कहाँ स्थित है? आईयूसीएन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आईयूसीएन की फुल फॉर्म भी आपसे पूछी जा सकती है और दूसरा उसका मुख्यालय भी आपसे पूछा जा सकता है। तो इसका मुख्यालय कहाँ पर है? ये मुख्यालय स्विट्जरलैंड के अंतर्गत आता है, स्विट्जरलैंड में आता है ये आईयूसीएन का जो मुख्यालय है वो कहाँ है? स्विट्जरलैंड के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय वन अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? भारतीय वन अनुसंधान केंद्र जो है वो कहाँ पर है? तो भारतीय वन अनुसंधान केंद्र देहरादून के अंदर स्थित है। भारतीय वन अनुसंधान केंद्र देहरादून के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय वनस्पति उद्यान कहाँ स्थित है? भारतीय वनस्पति उद्यान कहाँ स्थित है? तो भारतीय जो वनस्पति उद्यान है वो कोलकाता के अंदर स्थित है। भारतीय वनस्पति उद्यान कहाँ पे है? कोलकाता के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पारिस्थितिक अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? पारिस्थितिक अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये कहाँ पर है? ये आपका बेंगलोर के अंदर है। पारिस्थितिक अनुसंधान संस्थान बेंगलोर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी संस्थान कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी संस्थान कहाँ स्थित है? तो कहाँ पर है ये? ये नागपुर के अंदर स्थित है। नागपुर के अंदर राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी संस्थान स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पर्यावरण चेतना का प्रथम लिखित दस्तावेज किसे माना जाता है? पर्यावरण चेतना का जो प्रथम लिखित दस्तावेज है वो किसे माना जाता है? तो वो आपका अथर्ववेद का जो भूमि सूक्त है उसको प्रथम लिखित दस्तावेज माना जाता है पर्यावरण चेतना के संबंध में। पर्यावरण चेतना का प्रथम लिखित दस्तावेज कौन सा है? अथर्ववेद का भूमि सूक्त। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम में पृथ्वी को किस रूप में माना गया है? राष्ट्रीय गीत जो वंदे मातरम है आपका, उसमें पृथ्वी को किस रूप में माना गया है? तो वंदे मातरम में हमने माता रूप में पृथ्वी को माना जाता है। किस रूप में? माता रूप के अंदर पृथ्वी को देखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वेदों में वृक्ष लगाने में पुण्य प्राप्ति की तुलना किससे की गई है? वेदों में वृक्ष लगाने की पुण्य प्राप्ति की तुलना किससे की गई है? देखिए, geography में इस तरह के प्रश्नों का कोई खास विशेष गारंटी नहीं है कि ऐसे क्वेश्चंस आए, लेकिन हमें एक भी लाइन नहीं छोड़नी है, इस वजह से मैंने इस लाइन को भी इग्नोर नहीं किया है, ठीक है। तो मुझे पता है कि ये geography के हिसाब से इम्पोर्टेंट नहीं रखती है, लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि हमें एक भी लाइन नहीं छोड़नी है, हमें अपनी तैयारी पूरी करनी है। वेदों में वृक्ष लगाने में पुण्य प्राप्ति की तुलना किससे की गई है? तो सौ पुत्रों के पालन के समान इसको माना गया है, यानी सौ पुत्रों के पालन का पुण्य जो होता है वो एक वृक्ष लगाने के पुण्य के समान माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस देश की संस्कृति को अरण्य संस्कृति भी कहा जाता है? किस देश की संस्कृति को अरण्य संस्कृति भी कहा जाता है? तो अरण्य से आप निश्चित रूप से वाकिफ हैं। अरण्य का अर्थ क्या होता है? अरण्य का अर्थ होता है जंगल, है ना। तो किस देश की संस्कृति को अरण्य संस्कृति कहा जाता है? तो वो हमारा देश ही है भारत, जिसकी संस्कृति को अरण्य संस्कृति कहा जाता है। इसका अभिप्राय ये नहीं है कि हम जंगलवासी हैं, बल्कि इसका अभिप्राय ये है कि हम प्राकृतिक संपदा जो है वो हमारे अंदर, जो हमारे जीवन में है, वो इतनी ज़्यादा फल फूलती है, तो हम उसी संस्कृति से मिलकर बने हैं। हमारी जो संस्कृति है वो प्राकृतिक संपदा से घनघोर और मतलब विभूषित है, है ना। अरण्य संस्कृति का अभिप्राय ये बिल्कुल नहीं होता कि हम जंगल संस्कृति से वासी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किन धर्म ग्रंथों में वृक्ष काटने को अपराध व इस हेतु दंड विधान बताया गया है? किन धर्म ग्रंथों में वृक्ष काटने को अपराध और इस हेतु मतलब इसके लिए दंड विधान भी बताया गया है? तो कौन से हैं ये? ये आपका विष्णु धर्म सूत्र, स्कंद पुराण और याज्ञवल्क्य स्मृति, ये सभी कैसे धर्म ग्रंथ हैं? यहाँ पर वृक्ष काटने को अपराध माना जाता है और इसके लिए दंड विधान भी बताए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में विश्नोई समाज के पर्यावरण संरक्षण से संबंधित कितने सूत्र बताए गए हैं? राजस्थान में जो विश्नोई समाज है, विश्नोई है ये, है ना, विश्नोई समाज के पर्यावरण संरक्षण से संबंधित कितने सूत्र बताए गए हैं? तो देखिए उनतीस सूत्र हैं इसके, जिसमें हमने पर्यावरण संरक्षण से संबंधित सूत्र हैं विश्नोई समाज के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पर्यावरण संरक्षण संबंधी कुछ मुख्य आंदोलन हैं। पर्यावरण संरक्षण संबंधी कुछ मुख्य आंदोलन हैं, तो कौन-कौन से हैं? ये आपका खेजड़ली आंदोलन, चिपको आंदोलन, अप्पिको आंदोलन, शांत घाटी आंदोलन, नर्मदा बचाओ आंदोलन, ये सभी कैसे हैं? ये आपके किस प्रकार के हैं? ये आपके पर्यावरण संरक्षण संबंधी आंदोलन है। ठीक है, तो बच्चों इसी के साथ मैं इस वीडियो को करता हूँ समाप्त। ये वीडियो हो गया है काफ़ी लंबा और अभी इसके पार्ट और बनेंगे, तो इस बात को याद रखिएगा, जिसमें हम भारत की मृदा और राजस्थान की मृदा के बारे में पढ़ेंगे और इसी के साथ आपका ये चैप्टर हो जाएगा समाप्त। तो मिलते हैं इसी चैप्टर के नेक्स्ट पार्ट के साथ, तब तक के लिए बच्चों थैंक यू।